स्वागत और अभिनंदन। हिंदुओं के लिए जय श्री राम, मुसलमान भाइयों के लिए रमज़ान के इस पवित्र महीने की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। मेरा विश्वास है कि आप लोगों का रोज़ा काफ़ी अच्छे से चल रहा होगा। सिख भाइयों के लिए सत श्री अकाल और सभी के लिए अभिवादन। भाइयों, ये जो वीडियो आज बनना है, बड़े ध्यान से सुनना। बहुत सारे लोग कहते हैं जो कट्टरपंथी हैं, जो अतिवाद से ग्रसित हुए हैं, ऐसे भारतीय हिंदुओं का, कुछ कट्टरपंथियों का कहना है कि मुसलमानों को भारत से भगा दो तो भारत में सुख शांति आ जाएगी। मुसलमानों के होने से ही भारत के अंदर उपद्रव है, अशांति है। इस पर मैं कुछ ऐसे विचार आपके सामने रखूँगा, आप कमेंट कर सकते हैं कि जब भारत में मुसलमान नहीं थे, भारत में मुसलमानों का कोई भी रहनुमा, नेता नहीं आया था, तो क्या भारत में सुख शांति थी? क्या भारत में उपद्रव नहीं थे? ऐसा आप कैसे कह सकते हैं कि मुसलमान जब विदा हो जाएँगे भारत से तो यहाँ की लड़ाइयाँ, यहाँ के उपद्रव, यहाँ की शांति सब कुछ अपने हिसाब से ठीक चलने लगेगा? ऐसा मानना नितांत भूल होगा। आप ध्यान दीजिए इतिहास की तरफ। महाभारत का युद्ध जो है किसी मुसलमान से नहीं लड़ा गया, वो सगे भाइयों का युद्ध था, हिंदुओं का हिंदुओं से ही था, सगे चाचा ताऊ के बेटों में था युद्ध। पृथ्वीराज चौहान और जयचंद ये सब सगे थे, इनका युद्ध था।
रामायण का युद्ध देख लीजिए, वो सब क्या रावण मुसलमान था? युद्ध हुआ। क्योंकि युद्ध करना पशु से लेके मानव के अंदर एक प्रवृत्ति है, उसे तो बहाना चाहिए लड़ने का। मुसलमान नहीं थे तो भी युद्ध हो रहे थे भारत के अंदर, तब भी उपद्रव हो रहे थे। और मुसलमान चले जाएँगे तो भी युद्ध होंगे। युद्ध की जो वजह है वो लालच है। युद्ध की कोई वजह हिंदू या मुसलमान नहीं है। युद्ध की वजह लालच होता है। युद्ध की वजह होता है शासन करने की, हुकूमत करने की जो प्रवृत्ति है, ऐसी जो मानसिकता है, इसकी वजह से युद्ध होते हैं। युद्ध ईर्षा के कारण होते हैं, जलन के कारण युद्ध होते हैं। और जबकि ये बुराइयाँ जो है, ईर्षा है, जलन है, ये हिंदुओं में खास तौर से पाई जाते हैं। अब ऐसे ही जहाँ पर बहुत सारे मुसलमान रह रहे हैं, दूसरे पक्ष उठा लीजिए, जिन देशों में मुसलमान रह रहे हैं वहाँ के मुसलमान कट्टरपंथी चरम सीमा पे पहुँचे हुए हैं, अतिवाद है उनका। वो कहते हैं कि यहाँ से और लोग चले जाएँगे तो फिर सुख शांति अमन पे कायम हो जाएगा। लेकिन जिन देशों में केवल और केवल मुसलमान ही हैं, लीबिया है, सीरिया है, ईरान है, इराक है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, क्या वहाँ सुख शांति है? वहाँ मुसलमान मुसलमान से ही लड़ रहा है, मुसलमान मुसलमान को ही काट रहा है। इतना दुखी मुसलमान भारत में नहीं है जितना कि हालात पाकिस्तान में खराब है। मैं मुसलमानों को ये कहना चाहता हूँ कि भारत के अंदर छोटे मोटे दंगों में दस बीस पचास आज़ादी के बाद, छोटे मोटे दंगों के बाद में हिंदू भी मरे, मुसलमान भी मरे, कभी कभार छुटपुट हो जाता है, कंट्रोल हो जाता है। लेकिन वहाँ तो पाकिस्तान में मुसलमान ही मुसलमानों के स्कूलों में बच्चों के ऊपर बम गोले डाल रहे हैं, मस्जिदों में नमाज चल रही है, शिया और सुन्नी के नाम पर लड़ाई हो रही है मस्जिदों में। हमारे भारत के अंदर ऐसा नहीं देखा गया है कि किसी हिंदू ने मुसलमानों की मस्जिदों में बम डाले हों जिसमें 100-200 मुसलमान मारे गए हों। ध्यान दीजिएगा। और वहां पर मुसलमान मुसलमान को ही काट रहा है, लूट रहा है। तो मुसलमानों, मैं तुमसे भी कहना चाहता हूं कि ये मत सोचो कि तुम जहां होगे तो युद्ध नहीं होंगे। हिंदू ही जहां रहेगा वहां युद्ध खत्म हो जाएंगे, और जहां मुसलमान ही होगा वहां युद्ध खत्म हो जाएंगे। जहां काफिरों का नाम और निशान नहीं है वहां और ज़्यादा युद्ध हैं और बहुत सारी लड़ाइयाँ हैं, बहुत सारे खतरे हैं। जीना हराम हो गया है, एकदम दोज़ख की आग की तरह जीवन वहां चल रहा है जिंदगी। तो हिंदुओं, तुम सुनो बात ध्यान से। तुम कहते हो कि मुसलमान विदा हो जाएंगे तो तुम्हारे देश में सुख शांति आ जाएगी। सुख शांति कैसे आएगी उसके ऊपर मैं बात करता हूँ। वो हिंदू और मुसलमान और सभी जिन जिन संप्रदायों से ताल्लुक़ रखते हैं वो लोग ध्यान से सुने। मैंने बताया कि युद्ध के कारण लालच होता है, अहंकार खुद ही होता है, जो शैतान के कारण लड़ाइयाँ होती हैं, इंसानियत के कारण लड़ाइयाँ कहाँ हो रही हैं। अगर कोई किसी को, कौन किसको बचाने के लिए लड़ता है, सब अपने स्वार्थ के खातिर लड़ रहे हैं, अपने हवस के खातिर लड़ाई लड़ रहे हैं। किसी को आप बहुत कम ही ऐसे होंगे जो दूसरे को बचाने के लिए लड़ते हैं। तो ये जो लड़ाई के मुख्य कारण है वो हमारा लालच है, हमारा स्वार्थ है, हमारा अहंकार है और दूसरों पर हुकूमत करने की, दादागिरी करने की जो प्रवृत्ति है ये है। इसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। जो पूजा पाठ है, रोज़ा नमाज है, ये सब खुद ही को मारने के लिए है, अपने नफ्स को ख़त्म करने के लिए है, अपने अंदर की बुराई ख़त्म करने के लिए है। लेकिन आश्चर्य है, अचंभा होता है कि सबसे ज़्यादा जो खून बहा है, रक्तपात हुआ है, वो धर्म के नाम पे, मजहब के नाम पे हुआ है कि मैं हिंद दूसरों के लिए या तो काट दो या फिर इनको मुसलमान बना लो।
या फिर काट दो, या फिर इनको हिंदू बना लो, ईसाई बना लो, ये सब क्या है? तो मूर्खता मत दो, बेवकूफ़ी मत दो। संसार में अगर मुसलमान ही मुसलमान हो जाएँगे तो भी लड़ाइयाँ खत्म नहीं होंगी, हिंदू ही हिंदू हो जाएँगे तो भी नहीं लड़ाइयाँ खत्म होंगी, योधी योधी हो जाएँगे, ईसाई ही ईसाई हो जाएँगे तो भी लड़ाइयाँ खत्म नहीं होंगी। उन देशों को देखो जा करके जहाँ केवल मुसलमान ही मुसलमान है, फिर भी लड़ाइयाँ चल रही हैं, हत्याएँ चल रही हैं, बलात्कार चल रहा है, लूटपाट चल रही है, सब कुछ चल रहा है। जहाँ केवल क्रिश्चियन ही क्रिश्चियनिटी है, वहाँ भी लड़ाइयाँ चली थी, चल रही हैं। जहाँ पहले हिंदू ही हिंदू थे इस भारत के अंदर, तो भी बहुत बुरे हालात थे, क्योंकि जाति के किसी होने या ना होने से लड़ाई का कोई संपर्क नहीं है, संबंध नहीं है। इसकी संबंधता तो हमारे अंदर की बुराइयों से है। जब तक हमारे अंदर बुराइयां रहेंगी तब तक निश्चित रूप से लड़ाई का अंत नहीं हो सकता है। अगर लड़ना ही है तो अपने अंदर की बुराइयों से लड़ो, उनको खत्म करने के लिए काम करो। उसी के लिए रोजा नमाज बनाए, मेडिटेशन बनाया, ध्यान योग बनाया, कुंडलिनी योग बनाया, सहज योग बनाया है, जप योग, भक्ति योग बनाए हैं, सिर्फ इसीलिए। तो ये कहानी है। दूसरा एक बात और, जो देश के नियम है, जो देश का संविधान है, उसका पालन करो और करवाओ। पहले अपने अंदर की बुराइयों पे काम करो, ख़त्म करने के लिए अगर जंग लड़ना है, लड़ाई लड़ना है, तो अपने नफ्स से लड़ो, अपने मन से लड़ो, अपनी हवस से लड़ो, अपने लालच से लड़ो, इसको ख़त्म करो। लड़ने लगते हैं पड़ोसी से जा कर के, जबकि गलती अपने अंदर होती है। तो हिंदू और मुसलमानों, बेवकूफ़ी में मत रहो, गफलत में मत रहो कि मुसलमानों के भागने से सब कुछ सही हो जाएगा। मैं कहता हूँ जो सरकार के नियमों को फॉलो करता है, जिससे हमारे देश का उत्थान हो, इंसानियत का बचाव हो, ऐसे नियम धारण करो, ऐसा आचरण अपनाओ, ऐसी जीवन शैली होना चाहिए, तभी फिर जहां रहोगे वहीं सुख शांति स्थापित हो जाएगी। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि हिंदू और मुसलमान दोनों की जो अवधारणाएं हैं, सोच है, गंदे ख्यालात हैं, वो खत्म हो। मैं तो दो ही बातें कहता हूं, कोई भी देश हो, देश के अंदर सरकार से तीन चीज़ें चाहिए आम जनता के लिए। पहला चाहिए उसे रोजगार मिलना चाहिए, पहला रोजगार होना चाहिए, दूसरा गुनहगार को क्षमा नहीं किया जाना चाहिए, चाहे वो हिंदुओं का, हिंदुओं में कोई अपराधी हो या मुसलमानों में हो, उसे क्षमा का प्रावधान नहीं होना चाहिए, उसे उचित दंड जरूर मिलना चाहिए। तो रोजगार होना चाहिए और गुनहगार को दंड मिलना चाहिए और देश सुरक्षित रहना चाहिए। इसमें आप सब लोग मदद करें, फालतू की बातें छोड़ दो। सबको मेरा प्रणाम, अभिनंदन, आदाब, ओम शांति।